आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे मिरा नाम ऐसे धान तक नहीं हो तरी स्टडी ग्लोस पर आपका बहुत दोस्वागत है तो संडे चुटी रहती है चार अगस के करेंट एफेस हम देखेंगे लेकिन इससे पहले हमारे शानदार 10,000 MCQ का कोर्स चार मेने में इसको घदम कर देंगे दोस्तों अब 50 लोगों के लिए 10,000 कूपन कोड अवेलिबल है इसमें आपको एक्ष्टा 500 ओफ मिलेगा 999 का ये कोर्स है बहुत ही मदद आपको करेगा क्योंकि बहुत सरे वंडे एक्जाम्स की वांड्स हा गई है तो हम इन 5 करें इंटरफेस की बात करेंगे चलिए सबसे पहले तो देखिए वाइनाड लैंड्स्लाइड टरजिंटी जो बहुत दुखद हुई कितने लोग मारे गए पेपर सी के लिए सुपर इंपोर्टेंट है याद रखेगा कि जो जो वाइनाड है भयानक केरल में आता है एक टूरिस प्लेस है भयानक हम को बारिश यहां पर देखने को मिली और पूरा वेस्टरन घार्स एकदम बहुत ही बारिश होती है क्योंकि देखे यह इस समय ला नीना चल रहा है बारिश वैसे भी जादा हो रही है तो इसी वज़े से लैंड्स्ला जंगन कमिटी जो 2011 में बनी तो इसने बोला था कि वेस्टरन घार्स में इतना जदा कंस्ट्रक्शन ना करें थोड़ा सा ध्यान दें लेकिन ऐसा हुआ नहीं 2011-2013 दोनों यह बोला था कि आप आस पास के एरिया में ना इतना कंस्ट्रक्शन करें रेकमेंडिशन दी थी और केरल की जो पहाड़ी एरिया हैं यहां जंगल बचे नहीं है जंगल उखाड़ के होटल बनाए जा रहे हैं टूरिजम के लिए और जदा कंस्ट्रक्शन किया जा रहा है 2012 में यह रिवील किया गया था कि 60% जो जंगल है वाइनाड ने खो दिया है 1950 से लेकर 2018 तक और सबसे भयानक landslide 2015 में देखने को मिली और अभी देखने को मिली है तो mitigation brand यहां पे हमको देखने को मिल नहीं रहा है एक तरीके से जो nixos है माफियां का politicians का जो authorities जिस तरीके से हैं पर बाइपास की जाती है तो यह खतरनाक है मेट ने बोला है कि और ज़्यादा लैंड्सलाइड हो सकती है अगर inadequate measure नहीं लिये गए तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जो राज सरकार है वो proper action ले और यह जो unregulated development है यह इसको कर्व करें तो conclusion यही है कि एक warning है थोड़ा सा सही हो जब कायदे में रहेंगे तो फाइदे में रहेंगे बरना बहुत बड़ा problem हो सकती है anti-conversion law paper 1 के लिए super important है BJP उत्तर प्रदेश इसको introduce करने वाली है कि भया जो धर्म परिवर्तन है एक लव जिहाद भी समें होगा 2021 का amendment है जो यह law लाया था prohibition of unlawful conversion of religion act 2021 अब यह शायद आसाम भी लाने वाला है तो इसमें यही है कि जो schedule cast और schedule tribes है जिनके लिए भी भयानक decision भी आया था court का कि अब इसमें भी हम सब classification करेंगे तो इनको protect करने के लिए यह law लाया गया है ठीक है न कि आम तोर पे जो घरीब होते हैं इनको लालज देके धर्म परिवर्तन जो है वो करा दिया जाता है तो ऐसा नहीं है तो इसको prevent करना है तो अब judicial construct की बात करें तो justice रोहित रंजन अगरवाल अलाबाद हाई कोटे इन्होंने वोला कि देखिए unlawful conversion especially SCST का बहुत ज़ादा है जो पीछे भाग गया यह तो बहुत ज़ादा unlawful conversion है और ज़ादा तर Christians Community यह करती है कि वही है कि गरीबों को थोड़ी जमीन दे दिया और उसको convert कर लिया तो एक तरीके से इसको address करने की बहुत ज़ादा जरूरत है तो यहाँ पे judicial interpretation को भी यहाँ पे review किया जा रहा है कि कौन FIR 2021 के act में file कर सकता है तो इसमें FIR है कि original provision में यही है कि जो FIR है वो relative ही file करेगा लेकिन amendment कोई भी इंसान file कर सकता है ठीक है ना तो previous restriction को हराय जाएगा तो जो भारती नागरिक सुरक्षा सनहिता है आपको पता है कि जो हमारा CRPC वो भारती नागरिक सुरक्षा सनहिता से replace हुआ है तीन law IPC, CRPC और Indian Evidence Act इन तीनों को replace किया गया है तो यह नया अब कानून आया है तो उसके हिसाब से यह FIR दर्ज की जाएग और bail conditions इतनी आइसान नहीं होगी Prevention of Money Laundering Act PMLA आपको पता है EDEC के तहट मामला दर्ज करती है जिसमें bail मिलना बहुत मुश्किल है और UAPA में भी bail मिलना बहुत मुश्किल है तो उसमें भी bail condition जो यह conversion access में भी बहुत मुश्किल होगा और इसमें जो public prosecutor है उसके पास पूरी opportunity रहेगी कि वो bail application को फोस करते ठीक है रहाँ कोड देखेगा कि हाँ reasonable ground होने चाहिए कि accused guilty नहीं और इस तरीके का offense नहीं करे गई है punishment enhance किया गया है 7-14 साल तक की jail अगर आप ऐसे conversion मना रहे है तस मनलब दस लाग रुपे तक का fine आपको देना पर सकता है और इसमें property assault force का use करना जबर्दस्ती आप you know जैसे बहुत लोग होते हैं कि भाई हम आपको खतम कर देंगे शादी करवा देंगे promise कर देंगे तो एक तरीके से अगर इस तरीके की assault करना force का use करके conversion कराना you know death threats देना तो इसमें 20 साल के सजा है आप समझ रहे हो minimum तो ऐसे anti-conversion law उत्राखन, लोग कुजरात, मध्यप्रदेश और अब उत्तरप्रदेश जो है वो इसको लेके आया है यह सारे law जो BJP ruled state है यहाँ पे हमको देखने को मिलेगा तो अब जैसे citizen for justice and peace, CJP और जमात, जामियात उलिमा एं हिंद, यह बताती है कि जितने भी cases हैं, इन सब को Supreme Court में transfer कर दो चलो एक और landslide होगे केरल में यह भी देख लेते हैं बही है, शिरूर landslide तो आप देख सकते कि केरल के हालात बहुत जादा कराब है 16 जुलाई को massive landslide शिरूर गाउं में जो है, उत्तर करनाटक डिस्ट्रिक्ट में सॉरी, यह करनाटक में हुए हम सॉरी वहाँ पे हमको देखने को मिली है और landslide ने पूरे highway और वहाँ पे जो घर बने थे, power tower सब को जो है, वो तबाह कर दिया रिपोर्ट यहीं बताती है कि जो NHI AI में, मतलब यही unscientific construction हुए जा रहा है, तो यहीं होगा दोस्तों, यह जो इतना ज़्यादा unregulated development है न, जबर्दस्री construction पर construction, problem create होगी, rainfall बहुत ज़्यादा होई, 503 mm इसकी वज़े से और दिक्कत, NH66 project 2020 में complete हुआ था, यह भी कस्तूरी रंगन committee में था कि भाई यह जो road बनाई जाती है, पहाड़ों को काटा जाता है, यह भी बड़ा dangerous sign है annual rainfall साड़े 3000 सा 4000 mm जिसकी वज़े से infrastructure challenges हमको देखने को मिले, और जितने भी decident या environmentalist है, वह भाई बता रहे कि जो highway का construction ने dangerous है एकदम इतनी slope पे मकान बनाई जाते है और यह दिक्कत पैदा करता है तो इसी लिए बोला है कि भाई इसको चीजे contain करनी चाहिए, official response यह रहा है कि सबसे पहले तो multiple factors, इसमें सबसे बड़ा factor rainfall के वज़े से, इतनी बारिच और इसके वज़े से जो है, वो land slide हमको देखने को मिला है और सिदार अमिया ने बोला कि NHAI, ऐसे incomplete road section बे toll को connect करता है, तो यह सही नहीं है GSI ने बोला है कि तुरंत और long term measure जो है, वो लेने चाहिए hill slope पे जो मकान बनाई जाते हैं यह जो भी construction किया जाता है, वो बंध हो एक geotechnical investigation होना चाहिए और सबसे बड़ी बात, water engineering protocols को follow करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है environmental construction यही, concerns यही है कि जो environmentalist और local journalist है इसमें यही है कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि पुरह assessment हो और you know rain prone area है उत्तर करना district, vertical cutting जो hills के vertical cutting और poor water management यह ना हो, इन सब चीजों को देखा जाए, उसके बाद federalism को जो issue है, यह हम देख लेते है paper 2 के लिए super important है center यही कह रहा है कि भाई देखे proactive रही है, state conflict ज़्यादा हो रहे है center ने यह कहा है governors को कि थोड़ा सा social media प्याप active रहे, it is very important और governors जो है वो वही है कि भाई public और public से ज़्यादा वहलब एक तरीके से उनको encourage किया जा रहा है कि देखें, आपके राज्य में यह कहीं पर भी public जो है वो सबसे important रहती है, तो लोगों से connect रही है अपने views यह वो शेर करते रही है difference नहीं होना चाहिए एक तरीके से ठीक है न, तो जितनी भी central agency उससे proper तरीके से coordinate करिये ताकि सब कुछ ठीक से हो job generation, education, skilling, service और growth पे आप थोड़ा सा cooperation करिये हो और coordinate करिये है यहाँ पे तो governance के दो दिन की conference थी जो president हमारी दुरापदी मुर्वू उन्होंने इसको convene किया और vice president, prime minister, union minister, senior officials हर जो, हर किसी ने इसको attend किया और agenda item यही था कि जो तीन criminal law भी आए हैं उनको तुरंत implement किया जाए higher education में रेफॉर्म फिर जो tribal areas और aspirational district हैं उनको develop करना governor जो है वो इन सारे issues को देखे और ध्यान देन सब पर और coordinator on engagement होना चाहिए यह बहुत ही ज़ादा जरूरी रहेगा राज्यों और सरकारों के बीच में अब यह जो SCST community का sub classification है paper 2 के लिए बहुत ही important है तो आपको पता है यह हमने cover भी किया था बहुत अच्छे रिकवर किया था कि अब sub classification होगा ST और SC में यानि कि जो creamy layer वाला OBC में चलता था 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 वो अब SCST में भी चलेगा कि मतलब सबसे कमजोर है आम तोर पर हमने देखा रिपोर्ट में यह था कि जो 25% है SCST में वो आपकी 70 मतलब जो पूरा का पूरा कोटे का जो benefit है वो यह ही 25% कास्ट ले रही है तो सबसे ज़रूर है कि जो सबसे कमजोर है उसको इसका benefit मिले तो Justice BR गवई ने यही बोला कि state जो है इसको identify करेगा राज्यों के पास हम पूरी ताका देर अभी तक राज्यों के पास पावर नहीं थी President के पास Article 341, 342 के तहत पावर थी कि कौन सी Community जो है वो SCST में आएंगी ठीक है तो इंद्रासौनी केस रूलिंग से यह क्योंकि Creamy Layer का जो judgment है वो इंद्रासौनी केस ने दिया था और Creamy Layer वही है जैसे मालीचस में दो category है एक तो जो सरकारी office जो जिनके पास government job है अब वो Community जिनके पास government job है उनके बच्चे कहां से बहुत पिछड़े होंगे उनको सारा benefit मिल गया तो जिनके जो group A और group B में है especially उनके लिए उन groups के लिए तो आप समझें कि यहाँ पर ही चीज़े नहीं होनी चाहिए और group B जो मतलब जो दूसी category है उसमें private job private job वह जिनके पास अच्छा का सा land है आट लग से उपर income है तो वो Creamy Layer में आते हैं यह इंदरा सौनी जो judgment आया था वहाँ से criteria जो है वो decide हुआ था तो Department of Personal Training ने 6 category जो है वो decide की इसमें जो आपको देख रहा है जो आपको बता है कि सबसे पहले तो जो सरकारी job है constitutional या strategy post holder है group B में जो officer है service employer PSU universities में है military officer है doctors, lawyers, engineers के बेटे property owners है या income time wealth बहुत अच्छी खासी आपके पासर करें income और wealth है तो यह हिसाब केताब है तो जो criteria है यह SCST के लिए होना चाहिए और उसी हिसाब से हम sub classification जो है वो करें it is very very important क्योंकि जैसे OBC के अगर बात करें तो economic और social criteria जो है वहाँ पे upward mobility हमको OBC में देखने को मिलती है बट SCST में यह हमको देखने को नहीं मलता है तो इसलिके लिए Supreme Court ने यह बात बोली यह lecture था दोस्तों 5 current affairs super important तो हमारे course को ज़रूर अवेल करें बाकि कल हम अगले set of current affairs के साथ हासे रोंगे Thank you so much